हेलो गाइज, मैं Indresh अपने YouTube channel Indresh GS classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम लोग देखेंगे बिहार प्राथमिक शिक्षक भर्ती का जो है Practice set, ठीक है। ये फुल लेंथ का आप लोगों के पास क्या है, Practice set है, ठीक है, फुल लेंथ का पूरा है, ठीक। और इसमें जो हम लोग पूरा फुल लेंथ का पहले जीके, जो आप लोगों की जीके और Gs प्लस Science, ठीक है, Science के जितने भी क्वेश्चन होंगे वो प्लस आपकी Morden History, ठीक है, Morden History, मैथ, ठीक है, चाहे एक घंटे लगेंगे या दो घंटे लगेंगे, मैथ्स प्लस Reasoning, ठीक है, प्लस क्या है, Reasoning, पूरा हम लोग फुल लेंथ का क्या करेंगे, Practice set को यहाँ पे देखेंगे, ठीक है। सुबह में आप लोगों के दस बजे Practice set पर डे मिल जाया करेगा, ठीक है, सुबह दस बजे, ठीक। चौदह पंद्रह Practice set है, चौदह जो मॉडल टेस्ट है और जो है एक क्या है, भाषा पर मॉडल Practice set है। आप लोग बोल रहे थे फुल टेस्ट और प्लस मैथ Reasoning की जो Classes हैं आप लोग कंटिन्यू मिलती रहेंगे, प्लस बिहार स्पेशल, ठीक, एक फुल लेंथ का टेस्ट पर डे हम लोग करेंगे, ठीक है। चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन कक्षा एक से लेकर पाँच तक वालों के लिए है, ठीक है, कक्षा एक से लेकर पाँच तक वालों को देख लीजिए। इसमें महत्वपूर्ण हमारे कौन कौन से टॉपिक हैं, तो ये हमारा देखिए प्राथमिक Hindi, प्राथमिक गणित, समान जागरूकता, राष्ट्रीय आंदोलन, मानसिक क्षमता, सामान्य विज्ञान, ठीक है, सामान्य विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, भूगोल, पर्यावरण, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन, ठीक है, जो बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक। क्वेश्चन नंबर वन देखिए क्या कर रहा है, साइड में कर देना हूँ ताकि आपको विजुअलिटी। क्वेश्चन नंबर वन देखिए क्या कर रहा है, कह रहे कि मानव उपयोग में लाई जाने वाली पहली धातु क्या थी। तो मानव जो उपयोग में लाता था तो पहली धातु कौन थी, सर्वप्रथम जो है कौन सी धातु थी, लोहा था, कांसा था, टिन था, तांबा था। बताइए कौन सी धातु को उपयोग में लाता था मानव, तो कौन सी थी, तांबा थी, ठीक है, सबको पता है, ठीक है। इसी तरह के क्वेश्चन आपके हंड्रेड परसेंट और बहुत ही महत्वपूर्ण Practice set है, ठीक है, महत्वपूर्ण पूर्ण रूप से जो है हमारे जो उसी पे बना हुआ है, ठीक है, जो हमारा BPSC द्वारा कराया जाएगा, ठीक है। तो पहली धातु कौन सी, तांबा थी, ठीक है, तांबा थी, ठीक। चलिए आगे क्वेश्चन नंबर आप टू बताएंगे, आर्यों का मुख्य पेशा क्या था। जो आर्य थे उनका मुख्य पेशा क्या था, जो आर्य आपके थे उनका मुख्य पेशा क्या था, तो पशुओं का पालन करना। क्या करना, पशु पालन उनका क्या था, मुख्य पेशा था, ठीक है। क्या था मुख्य पेशा, क्या था आर्यों का, तो पशुओं का पालन करना उनका मुख्य पेशा था। इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा, बी पार्ट बिल्कुल सत्य हो जाएगा, ठीक है। चलिए आ जाएगी। तो लंबी क्लास है तो ज़्यादा पूरा डिटेल से नहीं जाएंगे क्योंकि आप लोगों की भी ख्वाहिश रहती है कि सर बहुत ज़्यादा डिटेल से नहीं, ठीक है। तो जिस तरह से आप चाहते हो उसी तरह से क्लास चलेगी। चलिए बताइए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री बताएंगे आप लोग, मौर्य राजवंश का संस्थापक कौन था। तो पूछ रहा मौर्य वंश का संस्थापक कौन था, बिंबिसार था, बिंबिसार था, चंद्रगुप्त मौर्य था, या फिर सम्राट अशोक था, या कौटिल्य था। तो बताइए कौन था, तो मौर्य वंश का संस्थापक कौन था? तो चंद्रगुप्त मौर्य था। कौन था? चंद्रगुप्त मौर्य था, ठीक है, चंद्रगुप्त मौर्य था, ठीक है। चंद्रगुप्त मौर्य इस वंश का क्या था? संस्थापक था, ठीक है। चंद्रगुप्त मौर्य इस वंश का क्या था? संस्थापक था, ठीक है। और इसके गुरु कौन थे? तो चाणक्य था, ठीक है। चाणक्य इसके क्या थे? गुरु थे, ठीक है, चाणक्य, ठीक है। और इस वंश का अंतिम शासक कौन था बताइए? इस वंश का अंतिम शासक कौन था बताएंगे आप लोग? बृहद्रथ था, ठीक। कौन था? बृहद्रथ। और ये चंद्रगुप्त मौर्य ने नंद वंश के शासक घनानंद को हरा करके, घनानंद को हरा करके क्या किया था? अपने वंश मतलब मौर्य वंश की क्या की थी? स्थापना की थी, ठीक है। इसके बाद कौन बनता है? इसके बाद बिंदुसार बनता है। चंद्रगुप्त मौर्य के बाद कौन? बिंदुसार। बिंदुसार के बाद अशोक, ठीक है। ये महत्वपूर्ण राजा थे, ठीक। क्वेश्चन नंबर चार बताएंगे आप लोग। सातवाहनों की राजकीय भाषा क्या है? जो सातवाहन थे उनकी जो राजकीय भाषा थी जो है वह क्या थी बताइए? जो सातवाहन थे उनकी राज्य राजकीय भाषा क्या थी? प्राकृतिक थी। ये सातवाहन जो हमारे थे आंध्र प्रदेश वाले एरिया में आते थे, ठीक है। क्या आते, कहाँ आते थे? आंध्र प्रदेश वाले एरिया में आते थे, ठीक। चले आगे, चलिए आते हैं next question. Question number fifth बताएंगे आप। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखिए क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ कह रहा है कि भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? तो समुद्रगुप्त को भारत का क्या कहा जाता है? नेपोलियन कहा जाता है, ठीक है। समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा जाता है, ठीक है। इसे वीणा बजाते हुए दिखाया गया है, ठीक है, वीणा बजाते हुए दिखाया गया है। संगीत का प्रेमी इसे कहा जाता है। क्या कहा जाता है? संगीत का प्रेमी इसे कहा जाता है, ठीक है। इसने इलाहाबाद में, इलाहाबाद में प्रयाग प्रशस्ति का क्या किया था? शुरुआत किया था, ठीक है। प्रयाग प्रशस्ति की शुरुआत की थी, ठीक। चलिए क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे छठा। क्वेश्चन नंबर छठा क्या कह रहा है? लीलावती नामक ग्रंथ की रचना किसने की थी? बताइए फटाफट बताइए। लीलावती नामक ग्रंथ की रचना किसके द्वारा की गई थी? ये भास्कर कौन थे? भास्कर द्वितीय के द्वारा की गई थी, ठीक है। ना तो सोमेश्वर थे, ना ही जो है बिल्हड़ थे, ना ही आर्यभट्ट थे, तो कौन थे? भास्कर द्वितीय। लीलावती किस कौन किया था? तो भास्कर द्वितीय ने किया था, ठीक है। ये क्या थे भास्कर द्वितीय? ये क्या थे? गणितज्ञ थे। क्या थे? भारतीय गणितज्ञ थे, ठीक है। याद रहेगा ना, क्या थे भास्कर? क्या थे? गणिती गणितज्ञ थे, ठीक। चलिए आगे चलते हैं question number seventh. Question number seventh क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर सेवेंथ कह रहा है, हम्म बताइए, दिल्ली सल्तनत में रक्त एवं लौह की नीति अपनाने वाला शासक कौन था? जिसने रक्त और लौह की नीति अपनाई थी वो कौन था? वो था बलबन, ठीक है, बलबन था, ठीक है, बलबन। सिजदा और फाबोस, सिजदा, सिजदा व फबोश, ठीक है, इसने इसको भी क्या किया था? स्टार्ट किया था, ठीक है। नवरोज त्योहार भी स्टार्ट किया था, ठीक है। नवरोज त्यौहार भी इसी के द्वारा स्टार्ट किया गया था। तो ये सब कौन किया था? बलबन था, ठीक है, बलबन था। जो दिल्ली सल्तनत में जो पहला वंश था गुलाम वंश, उसका संस्थापक कौन था? तो कुतुबुद्दीन ऐबक था। गुलाम वंश का संस्थापक कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक था, ठीक है, ये भी याद रख लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट चलते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर आप एट्थ बताएंगे। क्वेश्चन नंबर एट्थ देखिए क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर एट्थ कह रहा है, एक मिनट, क्वेश्चन नंबर एट्थ आपका, क्वेश्चन नंबर एट कह रहा है कि मुगल मोहम्मद बिन तुगलक द्वारा किस धातु के सांकेतिक मुद्रा चलाने का निर्णय, मतलब कौन सी धातु को सांकेतिक मुद्रा के चलाने के रूप में क्या लिया गया था, बताइए। सांकेतिक मुद्रा, ये मोहम्मद बिन तुगलक किस वंश का था? तो तुगलक वंश का था, ठीक है, तुगलक वंश का था, ठीक, ये भी याद रख लीजिएगा, तुगलक वंश का था। और दिल्ली सल्तनत में ये भी आता है, ठीक है। और सबसे ज़्यादा जो है सब जो दिल्ली सल्तनत पर सबसे ज़्यादा समय तक राज्य कौन किया था? तो तुगलक वंश ने ही किया था। कौन किया था? तुगलक वंश ने ही किया था, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा एट का, बताइए फटाफट, मैं देख रहा हूँ कितने लोग बता रहे हैं। तो इसका राइट आंसर हमारा बी पार्ट आ जाएगा, ठीक है, तांबे का, ठीक है, तांबे का, ठीक है। तेरह सौ तीस ईस्वी में जो है, तेरह सौ तीस ईस्वी में क्या करता है शासक, हाँ तेरह सौ तीस ईस्वी में क्या करता है, शासक बनता है। और सांकेतिक मुद्रा का अर्थ चांदी के टंके के स्थान पर तांबे यानी पीतल का चलाने का प्रचलन किया, ठीक है। चलिए आगे चले, क्वेश्चन नंबर आप नाइन्थ बताइए, फरीद को शेर खां का किताब किसने दिया था? जो फरीद था मतलब शेर शाह सूरी था, उसको जो है पहले इसका नाम क्या था, फरीद था, अब इसको क्या कहने लगा गया, शेर शाह, शेर खां का, का किताब किसने दिया था ये पूछा है। तो दक्षिण बिहार के सूबेदार थे जो ना बहार खां लोहानी, कौन था? बहार खां लोहानी जो है, ठीक है, दक्षिण, दक्षिण बिहार के क्या थे, एक सूबेदार थे। इन्होंने, इन्होंने ही जो फरीद, फरीद को एक शेर खां की, एक शेर को मारने के उपलक्ष्य में इसको क्या शेर की उपाधि मिली थी, ठीक है, शेर की उपाधि मिली थी, ठीक है। चलिए आगे चले, नेक्स्ट चलते हैं, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन आप बताएंगे दसवां, क्वेश्चन नंबर टेंथ क्या कर रहा है कि अंग्रेजों ने दक्षिण भारत में सोलह सौ ग्यारह में अपनी पहली फैक्ट्री कहाँ पे स्थापित किया था, बताइए। अंग्रेजों ने दक्षिण भारत में सबसे पहली फैक्ट्री जो है अपनी कहाँ पे किया था, मसूली पट्टनम में, ठीक है। मसूली ईस्ट इंडिया कंपनी ने दक्षिण भारत में सोलह सौ ग्यारह में जो है पहली कंपनी को स्थापित किया, कहाँ पे किया था, कहाँ पे किया था, तो मसूलीपट्टनम में, याद रहेगा ना, मसूलीपट्टनम और पेरापुली में स्थापित, तो मसूलीपट्टनम याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आप लोग कौन सा बताएंगे, ग्यारह, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आप लोगों के सामने ग्यारहवां आ जाइए, इधर से है, ठीक, क्वेश्चन नंबर ग्यारह ए रहा, ठीक। चलिए बताइए फटाफट, क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए क्या करा, क्वेश्चन नंबर ग्यारह कह रहा है कि लॉर्ड डलहौजी ने अवध के किस नवाब पर कुशासन का आरोप लगाया था और अठारह सौ छप्पन में जो है अवध को हड़प लिया था, बताइए। शुजाउद्दौला पे, सफदरजंग पे, या वाजिद अली पे, या आसफ उद्दौला पे, बताइए किस पे लगाया था। तो वाजिद अली साहब पे जो कुशासन का आरोप लगा करके डलहौजी ने अठारह सौ छप्पन में जो है हमारे अवध को क्या कर लिया था, हड़प लिया था। तो हड़प नीति कौन लाया था, डलहौजी ने, ठीक है। इसी के समय जो पहली ट्रेन चलाई गई थी कितनी, अठारह सौ तिरपन में, इसी के समय चलाई गई। डाक व्यवस्था इसी के समय स्टार्ट की गई थी, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर बारह, सबसे पहले किसको हड़पा था, तो सतारा को हड़पा था, ठीक है, उन्नीस सौ अड़तालीस में। रैयतवाड़ी बंदोबस्त के जनक कौन थे, रैयतवाड़ी जो व्यवस्था थी इसके जनक कौन थे, तो मुनरो एवं रेड थे। कौन थे, मुनरो और रेड जो है रैयतवाड़ी व्यवस्था के क्या थे, जनक थे, याद रहेगा ना।
याद रहेगा कि नहीं? मुनरो और रीड जो है किसके थे? रैयतवाड़ी व्यवस्था के क्या थे? जनक थे। ठीक, चले आगे, चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप बताएंगे, क्वेश्चन नंबर जो है तेरह बताएंगे। ठीक है, बताइए क्वेश्चन नंबर तेरह और चौदह दोनों बताएंगे। कह रहा है दस मई अठारह सौ सत्तावन के को विद्रोह का आरंभ कहाँ से किया था? दस मई अठारह सौ जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति थी वह मेरठ से स्टार्ट हुई थी। कहाँ से हुई थी? मेरठ से स्टार्ट हुई थी। ठीक है, कहाँ से? मेरठ। दस मई अठारह सौ सत्तावन को मेरठ में स्थित छावनी, यहाँ के जितने भी सैनिक थे उनका मेन मोटिव था दिल्ली पहुँचना और किसको? बहादुर शाह जफर द्वितीय को जो है राजा घोषित करना था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौदह। ठीक है, इंडियन सिविल सर्विस किस भारत किस परीक्षा उत्तीर्ण की परीक्षा उत्तीर्ण करने वाले पहले भारतीय कौन थे? मतलब इंडियन जो सिविल सर्विस थी उसकी परीक्षा उत्तीर्ण करने वाले कौन से पहले भारतीय थे? तो सुभाष चंद्र बोस थे, सत्येंद्र ठाकुर थे, सुरेंद्र नाथ बनर्जी थे या अरविंद घोष थे? बताइए चारों ऑप्शन में से कौन सा राइट हो जाएगा? तो सत्येंद्र नाथ ठाकुर थे। कौन थे? सत्येंद्र नाथ ठाकुर थे। कब इन्होंने किया था? तो अठारह में किया था। कब किया था? अठारह में किया था। ठीक है, याद रहेगा ना कब किया था? अठारह में इन्होंने सिविल सेवा परीक्षा को क्या किया था? क्लियर किया था। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह और सोलह। क्वेश्चन नंबर पंद्रह और सोलह, चंपारण सत्याग्रह कब और किस वर्ष हुआ था और कहाँ पे हुआ था? ठीक है, 1916 में, 1917 में, 1915 में, 1914 में। तो सबको याद होगा 1917 में जो हुआ था चंपारण जिला, जो कहाँ पे? चंपारण जिला जो हमारा पड़ता है, ठीक है, चंपारण जिला बिहार में, ठीक है, बिहार में, ठीक है, बिहार में, ठीक। राजकुमार शुक्ल के बुलावे पे गांधी जी जाते हैं और तीन कठिया प्रथा के, तीन कठिया प्रथा जो नील की खेती करा रहे थे अंग्रेज, उसी के उपलक्ष्य में हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे सोलह। कह रहा गांधी जी ने अपना राजनीतिक गुरु किसे मानते हैं? गांधी जी का राजनीतिक गुरु कौन थे? तो गोपाल कृष्ण गोखले जी थे। ठीक है, गोपाल कृष्ण गोखले जी गांधी जी के क्या थे? राजनीतिक गुरु थे। ठीक है, याद रहेगा ना। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आप सत्रह बताएंगे, सत्रह और अठारह दोनों बताएंगे। चलिए, चौरी चौरा जो घटना हुई थी वह कब हुई थी और कहाँ पे हुई थी? चौरी चौरा घटना जो है बारह फरवरी 1922 को, चार फरवरी 1922 को, बीस मार्च 1922 को या पंद्रह फरवरी 1922 को। यह घटना जो चार फरवरी 1922 को हुई थी। ठीक है, चौरी चौरा घटना चार फरवरी 1922 को गोरखपुर जिले में, कहाँ पे? गोरखपुर में। ठीक है, कहाँ पे? गोरखपुर जो हमारा उत्तर प्रदेश का पड़ता है, जहाँ से हमारे योगी आदित्यनाथ जी हैं, वहाँ पे यह घटना क्या हुई थी? हुई थी। ठीक है, कब? चार फरवरी 1922 को। ठीक है, इसमें बाईस पुलिसकर्मी क्या किए गए थे? जिंदा जला दिए गए थे। भीड़ ने इससे क्या होकर के गुस्सा आक्रोशित होकर के पूरे जो पुलिस थाना था उसी में क्या किया था? आग लगा दिया, जिसमें बाईस पुलिसकर्मी मारे गए थे। ठीक है, जिससे गांधी जी क्षुब्ध होकर के बारह फरवरी उन्नीस सौ बाईस को असहयोग आंदोलन जो हमारा चल रहा था उसको भी क्या कर लेते हैं? वापस ले लेते हैं। ये भी ये बात आपको याद हो।
चलिए अट्ठारह, अट्ठारह को अट्ठारह क्वेश्चन नंबर अठारह क्या करा कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का वायसराय कौन था? जब कांग्रेस की स्थापना हुई थी अठारह सौ पचासी में, तो उस समय उसका जो है वायसराय कौन था? लिटन था, रिपन था, या फिर कैनिंग था, या डफरिन था? तो कौन था? डफरिन था, ठीक है, डफरिन था। इसी ने कहा था कि जो कांग्रेस है वह अल्पसंख्यकों की के दिमाग की क्या है, उपज है। इसी को इसी ने कांग्रेस की स्थापना के बारे में बोला था। कौन? डफरिन। चलिए क्वेश्चन नंबर आप उन्नीस बता दीजिए। क्वेश्चन नंबर उन्नीस आपका क्या कह रहा है? कह रहा है कि इंडियन एसोसिएशन, इंडियन एसोसिएशन के संस्थापक कौन थे? इंडियन एसोसिएशन के संस्थापक दादा भाई नौरोजी, ए ओ ह्यूम, सत्येंद्रनाथ टैगोर, तो सुरेंद्रनाथ बनर्जी क्या थे? इसके संस्थापक थे। इसकी स्थापना कब किए थे? अठारह सौ छिहत्तर में जो है इसकी स्थापना किए थे। कब किए थे? अठारह सौ छिहत्तर में सुरेंद्रनाथ द्वारा एवं आनंद मोहन बोस द्वारा इसकी क्या की गई थी? स्थापना की थी। इंडियन एसोसिएशन के संस्थापक में कौन थे? सुरेंद्रनाथ बनर्जी और कौन थे? एस एन बोस जी थे, ठीक है, एस एन बोस जी थे, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी बताइए, बंगाल में जो ब्रिटिश वस्तु के बहिष्कार का सुझाव सर्वप्रथम किसने दिया था? अरविंद घोष ने, कृष्ण कुमार मित्र ने, या फिर सतीश? तो याद रखिएगा जो बंगाल में जो सबसे पहले जो है ब्रिटिश की वस्तुओं का बहिष्कार था तो कृष्ण कुमार मित्र थे। कौन थे? कृष्ण कुमार मित्र थे, जिन्होंने उन्नीस सौ छह में ही क्या किया था, बताया था कि हमें क्या करना चाहिए। बंगाल स्वदेशी आंदोलन जो हमारा स्टार्ट हुआ था उन्नीस सौ छह में, उसी समय इन्होंने क्या बताया था, ठीक है, उन्नीस सौ छह में हमारा स्वदेशी आंदोलन स्टार्ट हुआ था, उसी समय इन्होंने कहा था बहिष्कार करना चाहिए, ठीक है। आ जाइए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन बताएंगे आप लोग, ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन बताइए। चलिए, अखिल भारतीय जो हमारी अखिल भारतीय अखिल अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी? अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की स्थापना जो है तीस दिसंबर को हुई थी, ठीक है, याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, तीस दिसंबर उन्नीस सौ छः को हुई थी, ठीक, तीस दिसंबर उन्नीस सौ छः के अर्थात ये पार्ट हमारा क्या हो जाएगा, बिल्कुल सत्य हो जाएगा, ठीक है। इसका संस्थापक कौन था? नवाब बकर उल मुल्क था, नवाब बकर उल मुल्क था, ठीक, की अध्यक्षता में इसकी क्या हुई थी और ढाका में हुई थी, ठीक, कहाँ पे हुई थी? ढाका में, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। स्थान कौन सा था? ढाका था, तीस दिसंबर उन्नीस सौ छः को, ठीक है, ढाका में। और कौन था इसका संस्थापक? नवाब बकर उल मुल्क था, नवाब बकर उल मुल्क था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बाईस, निम्नलिखित में से किसने मित्र मेला संघ को शुरू किया था? जो मित्र मेला संघ है इसको किसने स्टार्ट किया था? तो दामो विनायक दामोदर सावरकर ने, ठीक है, विनायक दामोदर सावरकर ने। तो राइट आंसर क्या आ जाएगा? बी पार्ट इसका बिल्कुल सत्य आ जाएगा, ठीक है, क्या आ जाएगा? बी पार्ट इसका बिल्कुल सत्य आ जाएगा। इसका अठारह सौ निन्यानवे में इसकी क्या किए थे? स्थापना किए थे। फिर इसका नाम चेंज करके क्या कर देते हैं? इसका नाम चेंज करके क्या कर देते हैं? मित्र में अभिनव भारत कर देते हैं, ठीक है, अभिनव भारत भी इसका नाम है, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। चलिए आगे आ जाइए, क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे तेईस और चौबीस दोनों बताइए, फटाफट बताइए दोनों क्वेश्चन।
कह रहा है कि एक वर्ष में स्वराज का नारा गांधी जी द्वारा दिया गया था। एक वर्ष में स्वराज का नारा गांधी जी द्वारा किस आंदोलन के दौरान दिया गया था? असहयोग आंदोलन कब स्टार्ट हुआ था ये भी बता दीजिएगा, 1920 में असहयोग आंदोलन आपका। भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में, ठीक है। और इधर जो है नमक सत्याग्रह 1930 में, ठीक है, 1930 में, ठीक, 1930। खिलाफत आंदोलन कब हुआ था? तो 1919 में जो आपका खिलाफत आंदोलन। कब इन्होंने कहा था एक वर्ष में हमको स्वराज प्राप्त करना है? गांधी जी द्वारा कब कहा गया था कि हमको एक वर्ष में क्या करना है, स्वराज प्राप्त करना है? तो असहयोग आंदोलन के दौरान कहा था। कब कहा था? असहयोग आंदोलन दौरान के दौरान इन्होंने कहा था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 24 कह रहा भारत विभाजन के समय कांग्रेस अध्यक्ष कौन थे? जब 1905 में जो भारत का विभाजन हो रहा था 1905 में, अच्छा भारत विभाजन बंगाल विभाजन की बात नहीं कर रहा, सॉरी, ठीक है। तो 1947 में जब भारत का विभाजन हो रहा था, ठीक है, पाकिस्तान बना और एक क्या बन गया, भारत बन गया, तब उस समय कौन था? तो जेपी कृपलानी थे, ठीक। कौन थे? कृपलानी साहब थे या सी राजगोपालाचारी थे, बताइए कौन थे? इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा 24 का, बताइए फटाफट। तो जेपी कृपलानी साहब थे, उस समय क्या थे? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे, ठीक है। चलिए आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 25 और 26 दोनों बताइए। क्वेश्चन नंबर 25 और 26वां दोनों बताइए फटाफट। कह रहा है कि 1946 में भारत में आए कैबिनेट मिशन का नेतृत्व किसने किया था? जो 1946 में कैबिनेट मिशन आया था इसका नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था? तो sir Pethick Lawrence, Lord Linlithgow या, या फिर जो है वेवेल या फिर जो है जॉन साइमंस। कौन किया था इसका नेतृत्व, कौन किया था? पैथिक लॉरेंस, ठीक। कौन था? पैथिक लॉरेंस। कौन था? पैथिक लॉरेंस, ठीक। तीन थे, ठीक है। 24 मार्च को ये हमारे कहाँ आता है? चौबीस मार्च, चौबीस मार्च 1946 को यह क्या करता है? इंडिया आता है, ठीक है। 24 मार्च 1946 में यह क्या आता है? इंडिया आता है, जिसमें पैथिक लॉरेंस क्या रहते हैं? इसके अध्यक्ष रहते हैं, ठीक है। इसके और अन्य दो सदस्य रहते हैं, ठीक है। एक कौन रहता है? सर क्रिप्स रहते हैं और एवी अलेक्जेंडर रहता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे 26। भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव पारित होने के बाद गांधी जी को गिरफ्तार कर कहाँ रखा गया? जब 1942 का हमारा जो है भारत छोड़ो आंदोलन चल रहा था तो उसमें सभी जो बड़े नेता थे सबको क्या कर लिया गया था? गिरफ्तार कर लिया गया था। तो गांधी जी को किस जेल में रखा गया था? यरवदा जेल में। ये दोनों तो वैसे ही गलत हो जाएंगे, ठीक है। तो बचा हमारा यरवदा जेल में या आगा खां पैलेस में, बताइए। आगा तो कहाँ पे भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान इनको आगा खां पैलेस में रखा गया था, ठीक है। कहाँ रखा गया था? आगा खां पैलेस में रखा गया था, याद रख लीजिएगा, ठीक है, भूलिएगा नहीं। चलिए आ जाइए क्वेश्चन नंबर 27 और 28। कह रहा है कि गांधी जी द्वारा व्यक्तिगत सत्याग्रह के तहत प्रथम सत्याग्रह किसे चुना गया था? जो व्यक्तिगत सत्याग्रह स्टार्ट हुआ था हमारा 1940 में स्टार्ट हुआ था। कब हुआ था? 1940 में स्टार्ट हुआ था, 17 अक्टूबर 1940 में। पहले सत्याग्रही कौन थे? तो विनोबा भावे जी थे। सेकंड कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू थे, ठीक है। सेकंड कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू थे, ठीक है। गांधी जी द्वारा पौनार आश्रम से व्यक्तिगत सत्याग्रह को क्या किया गया था? स्टार्ट किया गया था पौनार आश्रम से, ये भी याद रख लीजिएगा, ठीक है।
मुस्लिम लीग द्वारा किस वर्ष पाकिस्तान की स्थापना संबंधी मांग का प्रस्ताव पेश किया गया था? तो कब किया गया था? तो यह जो है अगस्त 1940 में जो है क्या पाकिस्तान संबंधी मांग का प्रस्ताव पेश किया गया था, ठीक है। किसके बताइए? 23 मार्च 1940 को लाहौर में संपन्न एक मुस्लिम अधिवेशन था, मुस्लिम लीग का अधिवेशन था, उसी में इन्होंने क्या किया था? स्वतंत्र और संप्रभुत्व मुस्लिम राष्ट्र पाकिस्तान की क्या की थी? मांग की थी, ठीक है। आ जाइए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर उनतीस और तीस, उनतीस और तीस बताइए, ठीक, उनतीसवां और तीसवां बताइए। कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसने सांप्रदायिक अधिनियम घोषित किया था? इरविन ने, रैमजे मैकडोनाल्ड ने, या विंस्टन चर्चिल ने, या चैम्बरलेन ने? तो किसने किया था? यह किया था रैमजे मैकडोनाल्ड ने, ठीक है। कब किया था? उन्नीस सौ सोलह अगस्त उन्नीस सौ बत्तीस को, ठीक है, सोलह अगस्त उन्नीस सौ बत्तीस को, ठीक है। इन्होंने क्या किया था? प्रधानमंत्री मैकडोनाल्ड ने एक घोषणा की थी जिसे सांप्रदायिक पंचाट कहते हैं, ठीक है, सांप्रदायिक पंचाट, ठीक है। चलिए अगला बताएंगे आप लोग तीसवां, 1928 में नेहरू रिपोर्ट किसने तैयार की थी? बताइए, नेहरू रिपोर्ट किसके द्वारा तैयार करी? तो मोतीलाल नेहरू के द्वारा, जे एल नेहरू नहीं थे उसमें, मोतीलाल नेहरू थे, ठीक। कौन थे? मोतीलाल नेहरू थे, ठीक है। लखनऊ में सर्वदलीय बैठक में सर्वसम्मति से स्वीकार भी किया गया इसको, एम एल नेहरू की थी, ठीक है। नेहरू रिपोर्ट किसकी थी? मोतीलाल नेहरू की थी, ना कि जवाहरलाल नेहरू की थी, ठीक है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे थर्टी, ठीक है। तीसवां बताइए, इकतीसवां, वर्ष 1919 में अखिल भारतीय खिलाफत सम्मेलन का अध्यक्ष किसे चुना गया था? वर्ष 1919 में अखिल भारतीय खिलाफत सम्मेलन का अध्यक्ष गांधी जी को चुना गया था। किसको चुना गया था? तो गांधी जी को। यह जो है खिलाफत आंदोलन कब हुआ था? तो 1919 में हुआ था, ये भी याद रख लीजिएगा, ठीक है। तो ठीक, चलें आगे, चलिए नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, थर्टी टू। फटाफट आप लोगों को वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो वीडियो को शेयर करिए और अपने दोस्त मित्र को भी क्या करिए, जोड़िए ज़्यादा से ज़्यादा। और ये फुल लेंथ का आप लोगों को पता है, ये फुल लेंथ का टेस्ट है, ठीक है, इसमें दूर भागना भी नहीं किसी को। चलिए आगे बता दीजिए, निम्नलिखित में से कौन भारत का एकमात्र यहूदी वायसराय था? यहूदी था, बताइए कौन था? एरविन था, कर्जन था, कैनिंग था या रीडिंग था? बहुत बार पूछा है यह यहूदी कौन था, तो रीडिंग था, ठीक है। जब इसी के द्वारा जो है 1911 में दिल्ली कलकत्ता से क्या, कलकत्ता से ये जो है 1911 में कलकत्ता से दिल्ली राजधानी घोषणा की, की गई और 1912 में इसको क्या दिल्ली को राजधानी बना दिया गया, ठीक है। चलिए तैंतीस बताइए, सत्रहवां प्रवासी दिवस समारोह कहाँ आयोजन किया गया था? जो सत्रहवां प्रवासी का आयोजन जो हमारा 2023 में हुआ है, ठीक है, 2023 वाला कहाँ पे हुआ है बताइए, करंट अफेयर का है, तो ये हमारा कहाँ पे हुआ? इंदौर में, एमपी के इंदौर में, ठीक है। मध्य प्रदेश के कहाँ पे हुआ है? इंदौर में, ठीक है। मध्य प्रदेश को क्या कहते हैं? सोया प्रदेश कहते हैं। सोया प्रदेश क्यों क्यों कहते हैं? क्योंकि यहाँ पे सोयाबीन उत्पादन में क्या है, प्रथम स्थान है, ठीक है। और क्यों हम लोग प्रवासी दिवस मनाते हैं? तो प्रवासी दिवस इसलिए हम मनाते हैं क्योंकि 9 जनवरी उन्नीस दो उन्नीस सौ पंद्रह को गांधी जी जो दक्षिण अफ्रीका से क्या थे, वापस आए थे, ठीक। ये सारी चीज़ें आपको दिमाग में बैठ जाएं, ठीक है।
आगे बताएंगे क्वेश्चन नंबर आप लोग नेक्स्ट वाला, ठीक है, क्वेश्चन नंबर आप लोगों के सामने चौंतीस है, ठीक। भारत के पहले और विश्व के दूसरे इन्फेंट्री रिसर्च सेंटर और संग्रहालय का उद्घाटन कहाँ पे किया गया? भारत का पहला है, विश्व के दूसरे इन्फेंट्री रिसर्च सेंटर का उद्घाटन आंध्र प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश कहाँ पे किया गया? तो ये भी हमारा कहाँ पे, मामा की नगरी मध्य प्रदेश में ही किया गया है, ठीक है। मध्य प्रदेश के, मध्य प्रदेश के इंदौर जिले के महू जो छावनी है 2022 में इसका क्या किया गया है, उद्घाटन किया गया है, ठीक है, इसका उद्घाटन किया गया है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 35 बताएंगे। द लाइट वी कैरी पुस्तक के लेखक कौन है? द लाइट वी कैरी पुस्तक के लेखक कौन है? तो मिशेल ओबामा है। कौन है? मिशेल ओबामा है, ठीक। कौन है? मिशेल ओबामा है। द लाइट वी कैरी के लेखक हैं Michelle Obama. Sultan a memory, ठीक है, एक किसकी है? वसीम अकरम की है। नेक्स्ट इन लाइन किसकी है? जेफरी आर्चर की है, ठीक है। सारी कुछ पुस्तकें हैं जिसको हम दे देंगे, आप लोग क्या करेंगे, याद कर लेंगे उन सभी को, ठीक है। चलिए आगे बताइए क्वेश्चन नंबर 36, शरद कमल अचंत को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न से पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया। यह सम्मान उन्हें किस खेल में असाधारण उपलब्धियों के लिए प्रदान किया गया? मतलब सीधा कहने का मतलब इतना लिखने से अच्छा है कि शरद कमल किस खेल से संबंधित हैं, इसको बता दीजिए। तो टीटी से हैं। किससे? शरद कमल चंद्र जो है 2022 का इन्हें मेजर ध्यानचंद खेल रत्न से सम्मानित किया गया। इन्हें टीटी खेलते हैं, क्या करते हैं? टीटी खेलते हैं, ठीक है। आ जाइए टेबल टेनिस, क्वेश्चन नंबर सैंतीस बताएंगे, बताइए क्वेश्चन नंबर सैंतीस बताइए भैया, क्या कह रहा है? कह रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा नवंबर 2022 को डोनई पोलो ग्रीन, क्या है, डोनई पोलो ग्रीन फील्ड हवाई अड्डे का उद्घाटन किया गया। यह हवाई अड्डा किस राज्य में है बताइए? 1922 में जो डोनी तो कहाँ पे है? हमारा अरुणाचल प्रदेश में है, ठीक है। यह इसे पूर्ण राज्य का दर्जा उन कब मिला था? तो उन्नीस सौ सत्तासी में मिला था, ठीक है। पूर्ण राज्य का दर्जा उन्नीस सौ सत्तासी में। सबसे हमारा क्या है, यह पूर्वी राज्य है, ठीक है, सबसे पूर्वी राज्य है, ठीक है। चलिए आ जाइए, सबसे पहले सूर्य यहीं पे उगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे अड़तीस, किस राज्य में भारत उज्बेकिस्तान द्विवार्षिक सैन्य अभ्यास की क्या है दस्तलिक, दस्तलिक 2023 का आयोजन किया? तो याद रखिएगा भारत और उज्बेकिस्तान के बीच में दस्तलिक युद्ध अभ्यास होता है। यह कहाँ पे हुआ है, इस चीज़ को हमसे पूछा है, बताइए। तो ये हमारा कहाँ पे हुआ है बताइए? उत्तराखंड में हुआ है, ठीक है, उत्तराखंड में, ठीक। उत्तराखंड जो यूपी से जो कब अलग हुआ था, तो नवंबर, नवंबर, 9 नवंबर 2000 को क्या हुआ था, यूपी से अलग हो गया था। जो इसके 13 जिले थे इसको काट करके पहाड़ी राज्य बना दिया गया उत्तराखंड, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनतालीस बताइए, मुख्यमंत्री आवासीय भूमि अधिकार योजना किस राज्य में शुरू की गई? मुख्यमंत्री आवासीय भूमि अधिकार योजना किस राज्य में शुरू की गई है?
ये भी हमारी कहाँ पे, तो मध्य प्रदेश में ही की गई है। कहाँ पे की गई है? मध्य प्रदेश में ही की गई है, ठीक है। चलिए आगे आते हैं, क्वेश्चन नंबर आप चालीस बता दीजिए। क्वेश्चन नंबर चालीस कह रहा है कि मार्च 2023 में सरस्वती सम्मान किसको दिया गया? सरस्वती सम्मान किसको दिया गया? तो शिवशंकरी के। किसको दिया गया 2023 का सरस्वती सम्मान? तो शिवशंकरी साहब के। यह एक तमिल, तमिल है, ठीक है, यह एक क्या है, तमिल कवि हैं, ठीक है। और किसके लिए दी गई है? तो सूर्यवंशम के लिए, ठीक है, सूर्यवंशम के लिए, ठीक है, सूर्यवंशम के लिए, ठीक है। ज्ञान चतुर्वेदी को किसका दिया गया? तो व्यास सम्मान, ज्ञान चतुर्वेदी व्यास सम्मान ज्ञान चतुर्वेदी को, ठीक है, ज्ञान चतुर्वेदी को 2023 का ही, ठीक है, 2023 में ही दिया गया ज्ञान चतुर्वेदी को, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे 41, किस ऑपरेशन के तहत भारत में, भारत ने भूकंप प्रभावित देश तुर्की और सीरिया को मानवीय सहायता, मतलब कौन से ऑपरेशन के तहत? तो ऑपरेशन दोस्त के तहत। किसके तहत? ऑपरेशन दोस्त के साथ तहत जो है मानवीय सहायता प्रदान की थी। ऑपरेशन, ऑपरेशन कावेरी के तहत सूडान को हेल्प की थी। ऑपरेशन गंगा के तहत जो किसके साथ बताइए? ऑपरेशन गंगा के तहत किसके? तो यूक्रेन, ठीक है, यूक्रेन, ठीक है, यूक्रेन, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आप चालीस बयालीस बताइए। क्वेश्चन नंबर बयालीस क्या कह रहा है कि बयालीस कह रहा है कि भारत का पहला निजी रूप से विकसित रॉकेट का नाम बताइए। भारत का निजी रूप से विकसित रॉकेट का नाम, तो क्या विक्रम यस है, रुद्रम है, ध्रुवन है या स्टारशिप है, बताइए इसमें से। तो क्या है? विक्रम यस है। कौन है? विक्रम यस हमारा जो है पूर्ण रूप से स्वदेशी है, ठीक है, क्या है? पूर्ण रूप से स्वदेशी है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे अब तिरालीस, ठीक है, क्वेश्चन नंबर तिरालीस बताइए, बताइए भाई फटाफट, क्वेश्चन नंबर तिरालीस, ठीक है, क्वेश्चन नंबर तिरालीस क्या कह रहा है कि आइसोहेलाइन, आइसोहेलाइन किनको जोड़ता है? आइसोहेलाइन किसको जोड़ता है? आइसो बताइए, आइसोहेलाइन क्या होता है? सम, सम लवणता, जहाँ आइसोहेलाइन को हम लोग क्या बोलते हैं? सम लवणता, ठीक है, जहाँ समान लवणता होती है उसको जोड़ने का काम क्या करता है? आइसोहेलाइन, ठीक है, आइसोहेलाइन याद रखेंगे, ठीक है। क्या कह रहा है अगला क्वेश्चन? क्वेश्चन कह रहा है कि क्षुद्र ग्रह किस दो ग्रहों के बीच में है? बताइए, जो क्षुद्र ग्रह हमारे होते हैं वह किसके बीच में है? क्षुद्र ग्रह तो मंगल और बृहस्पति के बीच में है। किसके बीच में है? मंगल और बृहस्पति के बीच में, ठीक है। सबसे पहले कौन होता है? बुध, ठीक है, बुध के बाद शुक्र, ठीक है, शुक्र, शुक्र के बाद कौन आता है? पृथ्वी, ठीक, पृथ्वी के बाद कौन आता है? मंगल, ठीक है, मंगल के बाद कौन आता है? बृहस्पति, ठीक, बृहस्पति, इन्हीं के बीच में रहता हमारा का क्षुद्र ग्रह, ठीक है। बृहस्पति के बाद शनि, शनि के बाद अरुण, अरुण के बाद वरुण, ठीक है, अरुण के बाद वरुण, ठीक है। सबसे ज़्यादा उपग्रह किसके पास है? सबसे ज़्यादा उपग्रह जो हमारे समय बृहस्पति के पास दोबारा हो चुके हैं। सबसे बड़ा ग्रह कौन है? बृहस्पति है। सबसे नज़दीक कौन है सूर्य के पास? बुध है। और सबसे छोटा कौन सा ग्रह? बुध है। किसके किसके पास हमारे जो है उपग्रह नहीं है? तो बुध और शुक्र के पास नहीं, पृथ्वी के पास एक उपग्रह कौन है? चंद्रमा है, ठीक है। मंगल के पास दो, फोबोस और डिमोस है, ठीक है। याद रहेगा, सारी चीज़ें मैंने क्या की बता दी, ठीक है। चलिए ये सारी चीज़ें आपको याद होनी चाहिए, बिना याद रहे नहीं कुछ कर पाएंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे पैंतालीस, फेडरेशन कप का संबंध किस खेल से है? फेडरेशन कप का संबंध किस खेल से है? तो ये हमारा जो फुटबॉल से, किससे है? फुटबॉल से। फेडरेशन कप किससे है? फुटबॉल से है, ठीक है। आइए नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर छियालीस। क्वेश्चन नंबर छियालीस क्या करा, ओणम मुख्य रूप से किस राज्य में मनाया जाने वाला कृषि फसल उत्सव है? ओणम जो है मुख्य रूप से मनाया जाने वाला कृषि उत्सव ओणम कहाँ मनाया जाता है? तो केरल में, ठीक है। और ओणम कहाँ पे? केरल में। तमिलनाडु में पोंगल, ठीक है, तमिलनाडु में पोंगल, ठीक है। भैंसा दौड़ कहाँ पे की जाती है? कर्नाटक में, ठीक है। भैंसा दौड़ कहाँ पे? कर्नाटक में, ठीक है। नेक्स्ट आ जाइए क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, पड़ोसी देश भूटान के साथ कितने भारतीय राज्य क्या करते हैं? सीमा साझा करते हैं, ठीक है। कितने राज्य क्या करते हैं? ये रहा हमारा इंडिया का मैप, ठीक है। ऐसे कुछ करके क्या है मैप है। ये हमारा क्या भूटान यहाँ पे, ठीक है, भूटान है। इसके साथ देखिए सिक्किम, ये ऊपर कौन हो गया? सिक्किम तो करता ही है, ठीक है, सिक्किम करता है, सिक्किम। सिक्किम के बाद ये वेस्ट बंगाल भी करता है, ठीक है। वेस्ट बंगाल के बाद असम करता है, ठीक है, असम करता है। और बताइए कौन करता है? असम के बाद कौन करता है बताइए? असम के अलावा एक हमारा कौन? अरुणाचल प्रदेश भी करता है, ठीक है, उस साइड अरुणाचल। तो कितने हो गए? चार हमारे क्या करते हैं? सीमा साझा करते हैं। चार राज्य क्या करते हैं? सीमा साझा करते हैं। Geography का क्वेश्चन है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 48 बताइए, कह निम्नलिखित में से कौन ग्रीन हाउस गैस का उदाहरण नहीं है? बताइए कौन ग्रीन हाउस गैस का उदाहरण नहीं है? 48 का नाइट्रिक ऑक्साइड। नाइट्रिक ऑक्साइड हमारा ग्रीन हाउस का हाउस का उदाहरण, बल्कि जलवाष्प, कार्बन डाइऑक्साइड, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ठीक है, C F C, H, H C F C, ये सभी हमारे क्या हैं? ग्रीन हाउस के उदाहरण हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 49, निम्नलिखित में से किस शहर में जापान का पिट्स पिट्सबर्ग कहा जाता है? किस शहर को जापान का पिट्स, ओसाका को, यावाटा को, या टोक्यो को, या नगोया को, तो किसको कहा जाता है? तो या वाटा को कहा जाता है, ठीक है। यावाटा को जापान का पिट्सबर्ग कहा जाता है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन आप बताएंगे 50, Hindi दिवस कब मनाया जाता है? विश्व Hindi दिवस कब मनाया जाता है? तो कब मनाया जाता है? तो 10 जनवरी को विश्व Hindi दिवस और चौदह जन चौदह सितंबर को राष्ट्रीय Hindi दिवस। क्वेश्चन नंबर इक्यावन, स्वपोषी पादपों में भोजन बनाने के लिए आवश्यक है। स्वपोषी जो होते हैं उनमें भोजन बनाने के लिए आवश्यक क्या है? क्लोरोफिल की उपस्थिति जरूरी है, बिल्कुल ठीक है। जल और कार्बन डाइऑक्साइड भी जरूरी है, सूर्य का प्रकाश भी जरूरी है, अर्थात उपर्युक्त में से सभी, ठीक है। कार्बन डाइऑक्साइड और जल के साथ रिएक्शन कराते हैं C O two plus H O two, किसकी प्रेजेंस में? सनलाइट की प्रेजेंस में कराते हैं, ठीक है। चलिए आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, Science के क्वेश्चन।
ठीक है, इनमें से किसके द्वारा जो अमीबा भोजन को ग्रहण करता है? परिवहन कूटपाद के द्वारा, केंद्रक के द्वारा, भोजन रसधानी के द्वारा। बताइए क्वेश्चन नंबर 51, 52 का, तो कूटपाद, ठीक, किसको बोलते हैं? कूटपाद। अमीबा, अमीबा के, के क्या होता है? प्रचलन अंग का नाम क्या होता है? कूटपाद होता है, ठीक है। इसी अंग के संकुचन एवं प्रसरण, प्रसरण क्रियाविधि द्वारा क्या करता है? अमीबा क्या करता है? प्रचलन एवं भोजन का क्या करता है? ग्रहण करता है, ठीक है। प्रचलन एवं संकुचन के माध्यम से क्या करता है? भोजन को ग्रहण करता है। Next question, question number 53 बताएंगे। बताइए, कह रहा है कि निम्नलिखित में से फर्स्ट को सेकंड से मिलान करें, कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनें। बताइए, मछली किससे शोषण करती है? जो मछली होती है वह उसका शोषण किसके द्वारा होता है, ये बताइए आप। मछली जो है किसके द्वारा अपना शोषण करती है? तो मछली जो है गिल्स के द्वारा। किसके द्वारा? गिल्स। मछली किसके द्वारा? गिल्स के द्वारा, ठीक है। और मेढक किसके द्वारा बताइए? मनुष्य, सर्प और कौन सा? लिजर्ड। जो लिजर्ड होते हैं वो सभी हमारे क्या करते हैं? फेफड़े से करते हैं, ठीक है। ये सभी फेफड़े से करते हैं, ठीक है। और तिलचट्टा, मेढक, मेढक किससे करता है? मेढक किससे करता है? ट्रैकिया से करता है। मेढक किससे करता है? त्वचा से करता है या ट्रैकिया से? तो मेढक जो है त्वचा से करता है। और तिलचट्टा किससे करता है? ट्रैकिया से, ठीक है, ट्रैकिया से, ठीक। तो फर्स्ट ए का कौन सा आ गया? ए का थ्री, बी का कौन सा आ गया? बी का आ गया वन, सी का कौन सा आ गया? फोर, डी का कौन सा आ गया? टू आ गया, ठीक है। ऐसे हमारा मैच कर जाएगा, ठीक है। इस तरह से हमारा राइट आंसर क्या आ जाएगा? नीचे तो नहीं दिया, इस साइड है, ठीक है, इस साइड है, देख लेते हैं कौन सा ऑप्शन है, ठीक। ऑप्शन कौन सा इसका हो जाएगा? बी पार्ट बिल्कुल सत्य हो जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर चौवन बता दीजिए यहीं पे। एक कोशिकीय शैवालों में जल का परिवहन होता है। जो एक कोशिकीय शैवाल होते हैं उनमें जल का परिवहन कैसे होता है? तो विसरण द्वारा, परासरण द्वारा या जाइलम फ्लोएम द्वारा। तो किसके द्वारा होता है? विसरण द्वारा होता है। एक कोशिकीय जो शैवाल होते हैं उसमें जल का परिवहन विसरण द्वारा होता है, ठीक है। Next question, question number 55 बताएंगे, ठीक है, बताइए। चलिए बताइए, कह रहा है कि कौन सा कथन असत्य है? एक्सॉन के चारों ओर से घिरी श्वेत झिल्ली को माइलिन शीथ कहते हैं, या पश्च मस्तिष्क जो हमारा पीछे वाला मस्तिष्क होता है पांच पिंडों में क्या होता है? विभक्त होता है, बताइए। या फिर जो है आंख की जो पेशियों का जो नियंत्रण है वह मध्य मस्तिष्क कहलाता है। पौधों में तंत्रिकीय नियंत्रण नहीं पाया जाता है, तो क्या हो जाएगा? तो जो हमारा जो पश्च मस्तिष्क है वो पांच पिंडों में क्या होता है? बांटा होता है। क्या ये यही हमारा क्या है? असत्य हमसे पूछा, तो असत्य हमारा यही हो जाएगा, ठीक है। पांच भागों में बटा नहीं होता है, ठीक है। अग्र मस्तिष्क पांच पिंडों में बटा होता है और जो है मस्तिष्क के तीन भाग होते हैं, ठीक है, अग्र, मध्य और पश्च, ठीक है, ठीक, याद रहेगा। और सबसे लंबी जो कोशिका जो होती है वह हमारे न्यूरॉन होती है, जिसको हम लोग एक्सॉन भाग माइलिन, माइलिन शीथ से क्या होता है? घिरा होता है, ठीक है। चलिए आ जाइए, क्वेश्चन नंबर छप्पन बताइए, इनमें जो हमारा है क्या है, इनमें बुद्धि जो है, बुद्धि और चतुराई का केंद्र है, बताइए इनमें से कौन सा जो हमारी बुद्धि का और चतुराई का केंद्र है? कार्पल्स है या कॉर्पस कैलोसस है या सेरिब्रम है, सेरिबेलम है या मेडुला है? तो कौन होता है? सेरिब्रम होता है, ठीक है। बुद्धि और चतुराई के लिए क्या होता है? सेरिब्रम होता है, ठीक है। अग्र मस्तिष्क का एक क्या होता है? सेरिब्रम जो होता है अग्र मस्तिष्क का क्या होता है? भाग होता है, जो बुद्धि और चतुराई के केंद्र माने जाते हैं। सोचने समझने की शक्ति, स्मरण शक्ति, प्रेरणा, घृणा, प्रेम, भाव, हर्ष इत्यादि सभी क्या होते हैं? नियंत्रण होते हैं हमारे सेरिब्रम से, सेरिबेलम से नहीं, सेरिब्रम से, ठीक है। जो हमारे प्यार होते हैं, हर्ष होते हैं, दुख होता है, सभी हमारे किससे होते हैं, ठीक है। आप लोग कहते हैं मेरा दिल धड़क रहा है उसके लिए जो है, तो ये सब सारी चीज़ें किसके लिए होता है? तो ऐसा कुछ होता नहीं है, बट ये सारी घटनाएं हमारे सेरिब्रम से होती हैं, अग्र मस्तिष्क से होती हैं, ठीक है। अलैंगिक जनन की विधि है, जो लैंगिक नहीं अलैंगिक जनन की विधि कौन सी है बताइए। क्वेश्चन नंबर ए हैं सभी हैं, ठीक है। विखंडन है, मुकुलन है और बीजाणुजनन, ये सभी हमारे क्या अलैंगिक हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आप अट्ठावन भी बताइए। परागकोश में पाए सबसे ज़्यादा क्वेश्चन जो Science में पूछे जाएंगे बायो से ही आएंगे, ठीक है। बायो तो बायो अच्छे से पढ़िए, ठीक है। अट्ठावन का बताइए, परागकोश में पाया जाता है तो परागण पाया जाता है, क्या पाया जाता है? परागण पाया जाता है, ठीक है। चले आगे, चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन। ये समस्या कुछ ज़्यादा हो गई है, देख रहे हैं, ठीक है। चलिए बताइए, नेत्र के रेटिना पर किसी वस्तु के बने प्रतिबिंब की प्रकृति क्या होती, कैसी होती? काल्पनिक होती, सीधी होती तथा छोटा होता, बताइए कैसी होती? वास्तविक उल्टा एवं छोटा होता, ठीक है। वास्तविक उल्टा एवं छोटा होता, ठीक है। वास्तविक उल्टा एवं छोटा होता, ठीक है। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन आप कौन सा बताएंगे? क्वेश्चन आपका पचास, पचास तो साठवां क्वेश्चन नंबर साठवां बताइए, इसका कौन सा हो जाएगा? सी है। जब किसी तार में विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो सर्वप्रथम गतिशील कण कौन सा होता है? जब तार में तो उसमें गति कौन सा कण करता है, इसको बताना है, तो इलेक्ट्रॉन ही करेगा, ठीक है। इलेक्ट्रॉन ही फ्लो करता है, ठीक है। क्या करता है? इलेक्ट्रॉन फ्लो करता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आप बता दीजिए कौन सा, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन बताइए। चलिए बताइए सिक्सटी वन, सौर पैनल बनाया जाता है अनेक सौर कुकरों को संयोजित करके, सौर कुकरों को संयोजित करते हैं या फिर अनेक सौर सेलों को संयोजित करके, ठीक है, अनेक सौर सौर सेलों को संयोजित करके बनाया जाता है, ठीक। क्वेश्चन नंबर आप सिक्सटी टू बताइए। अब फटाफट हम लोग थोड़ा फास्ट चलते हैं। मापन मुख्य रूप से एक प्रक्रिया है, जो मापने की एक प्रक्रिया मुख्य रूप से एक प्रक्रिया किसी गणना की है, बदलने की है, तुलना करने की है या अंतर स्पष्ट करने की है, फटाफट बताइए। तो ये क्या है? तुलना करने की। मापन मुख्य रूप से क्या है? एक तुलना करने की प्रक्रिया है, ठीक। चलिए चलते हैं तेज, अब थोड़ा सा फास्ट चलेंगे, ठीक है। चलिए, यदि किसी वस्तु द्वारा तय की गई दूरी समय के अनुक्रमानुपाती है तो हम क्या कहेंगे? समय के अनुक्रमानुपात अनुक्रमानुपाती है तो हम उसे क्या कहेंगे? वस्तु का वेग शून्य है, वस्तु एक समान चाल से चल रही है, वस्तु का त्वरण क्या है?
अचर है, वस्तु का वेग जो है एक समान है, बताइए ए बी सी या डी। क्वेश्चन नंबर 63, तो हमारा क्या वस्तु का, वस्तु एक समान गति से क्या कर रही है, ट्रेवल कर रही है, ठीक है। आ जाइए क्वेश्चन नंबर 63 हो गया, 64 पे आ जाइए। जड़त्व का गुण है, बताइए जो जड़त्व है यह गुण किसका है, किसी वस्तु में होता है, प्रत्येक वस्तु में होता है, किसी भी वस्तु में नहीं होता, केवल गतिशील वस्तु में होता है। जड़त्व का गुण किसमें पाया जाता है, इस क्वेश्चन को आप बताएंगे, प्रत्येक वस्तु में होता है। जो जड़त्व का गुण होता है वह प्रत्येक वस्तु में होता है, ठीक। क्वेश्चन नंबर 65, वस्तुओं में स्वतंत्र स्वतंत्रता पूर्वक गति करते हुए सभी पिंड पिंडों की क्या होती है, स्वतंत्रता पूर्वक गति करते हुए सभी पिंड क्या होते हैं, त्वरण समान होते हैं, बल बराबर होता है, समान चाल समान होती है, वेग समान होते हैं, त्वरण क्या होता है, समान होता है, ठीक है। Next question, question number 65, 66, 67 बताइए, किसी ठोस पदार्थ का सीधे वाष्प में परिवर्तन कहलाता है। किसी ठोस पदार्थ का सीधे वाष्प में परिवर्तन क्या कहलाता है, डायरेक्ट वाष्प में, तो क्या ऊर्ध्वपातन कहलाता है, ठीक। जैसे कपूर हो गई, ठीक है, नेफ्थलीन हो गई, ये सब डायरेक्ट क्या हो जाते हैं, चेंज हो जाते हैं, ठीक है। कपूर हो गई, नेफ्थलीन हो गई, आयोडीन हो गई, याद रखिएगा, ठीक है, मैं लिख दे रहा हूँ यहाँ पे कौन कौन होते हैं। आयोडीन हो गई, ठीक है, ये भी डायरेक्ट क्या होती है, आयोडीन हो गई, कपूर हो गई, ठीक है, कपूर हो गई, ठीक है, और नेफ्थलीन हो गई, नेफ्थलीन हो गई, ठीक है, शुष्क ड्राई बर्फ हो गई, शुष्क बर्फ, ठीक है, शुष्क बर्फ, ये सभी हमारे क्या डायरेक्ट ऊर्ध्वपातन के एग्जाम्पल है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व है? पीतल एक मिश्र धातु है, कांसा मिश्र धातु है, आर्सेनिक या स्टेनलेस स्टील भी एक मिश्र धातु है, तो आर्सेनिक हमारा एक क्या है, एलिमेंट है, ठीक है, क्या है, एक एलिमेंट है, ठीक। चलें आगे, चलिए बिल्कुल चलते हैं। कैथोड किरणें क्या उपस्थित करती हैं, बताइए। कैथोड एक होती है कैथोड, एक होती है एनोड, एनोड जो होती है एनायन और कैथोड जो होती है ऋणायन, ठीक है। तो क्या करेंगे, ऋणा ऋणायन किसके पास होता है, कैथोड, तो इलेक्ट्रॉन, ठीक है। ये क्या है, सी सिक्स, ठीक है, इतना है, ठीक है। कार्बन का एक परमाणु में मूलभूत कणों की कुल संख्या कितनी है, मूलभूत कणों की कुल कितनी संख्या है ये पूछा है, ठीक है। मूलभूत कण कितने हैं, तो ये कितने हैं, ट्वेंटी हैं, ठीक है। चौदह ए छः ए कितने हैं, ट्वेंटी है। मूलभूत कणों की संख्या कितनी है, परमाणु में मूलभूत कणों की संख्या कितनी है, ट्वेंटी है, ठीक है। आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर सत्तर बताएंगे। क्वेश्चन नंबर सत्तर बताइए, कह रहा है कि समुद्र में कौन सा लवण सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है, समुद्र में कौन सा लवण सबसे अधिक पाया, sodium fluoride, calcium chloride, sodium chloride या कैल्शियम फ्लोराइड, बताइए कौन सा तत्व सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है, तो सोडियम क्लोराइड सबसे ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है समुद्र में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर बताइए, निम्नलिखित में से किस किस धातु को हम लोग किरोसिन में डुबो कर रखते हैं, तो सोडियम को, ये तो आसानी से कर ले जाएंगे, बच्चा बच्चा जानता है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू बताइए, कह रहा है कि निम्नलिखित में से संविधान के किस नीति निर्देशक तत्व में गांधी जी ने नैतिक दर्शन का प्रत्यक्ष प्रभाव दिखाई दिया है? बताइए कौन से में? समान कार्य के लिए समान वेतन, समान कार्य के लिए समान वेतन, निःशुल्क कानूनी सहायता और सलाह, गौवध पर निषेध। यही हमारा राइट हो जाएगा, गौवध पर निषेध की बात करते हैं गांधी जी, ठीक है। चलिए आगे question, question number seventy three, question number seventy three क्या करा? राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय आपात की स्थिति की घोषणा किए जाने के बाद अवधि तक उसका अनुमोदन संसद के प्रत्येक सदन द्वारा हो जाना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 73 का एक माह के भीतर, कितने? एक माह के भीतर हो जाना अनिवार्य होता है, ठीक है। आगे चलते हैं question number 74, question number 74 का क्या कर रहा है? क्वेश्चन नंबर 74 का रहा है निम्नलिखित में से कौन संस भारत के संसद के दोनों सदनों में से किसी भी स, किसी भी का सदस्य नहीं होता। भारत का प्रधानमंत्री होता है, बिल्कुल होता है, ठीक है। भारत के वित्त मंत्री ये भी होता है, भारत का राष्ट्रपति, ठीक है, तो भारत का राष्ट्रपति किसी भी सदन का सदस्य नहीं होता। तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? थर्ड, केवल थर्ड हमारा इसका सही हो जाएगा, ठीक है। इस तरह के भी क्वेश्चन पूछे जाने की प्रबल संभावना। आप लोग कहेंगे पांच ऑप्शन यही लिख देगा, एक ई करके लिख देगा, इनमें से कोई नहीं। सभी Practice set आ चुके हैं तो अब तक किसी को पता नहीं था, ठीक है। अब कोई नया Practice set छापेगा नहीं एक मंथ के लिए, ठीक है। तो आप लोग इन्हीं पे करिए और आप लोग अपने दिमाग में रख के चला करिए कि एक हम लोगों के पास एक और ऑप्शन रहेगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 75 बताइए, कह रहा है कि संविधान, संविधान के किस अनुच्छेद में प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा देने की बात की गई है? मातृभाषा में शिक्षा देने की बात कही गई है 75 का। तो राइट आंसर क्या आ जाएगा? आर्टिकल किसमें? आर्टिकल 350 में, ठीक है, आर्टिकल 350 के ए में, ठीक है। 76 भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक की रिपोर्ट की समीक्षा करने वाली संसदीय समिति कौन सी है? प्रवर समिति है, आकलन समिति है, लोक लेखा समिति है या इनमें से कोई नहीं? तो कौन सी है? लोक लेखा समिति है, ठीक है, लोक लेखा समिति है, ठीक है। इसमें कितने सदस्य होते हैं? तो 25, क्या होते हैं? 25 होते हैं या 22? तो 22 सदस्य होते हैं, 15 इसमें लोकसभा से होते हैं, 7 जो है राज्यसभा से होते हैं, ठीक। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 77 बताइए। क्वेश्चन नंबर 77 कह रहा है कि भारतीय संविधान का संशोधन के तहत उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की आयु 60 से 62 कर दी गई, कौन से? 10वें, 12वें, 15वें या 245वें? तो 15वें, किसके अनुसार? 15वें के अनुसार, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 78 बताइए, चुनाव के दौरान जो रा, जो राजनीतिक दल उम्मीदवार द्वारा जो अनुपालन किए जाने वाली आदर्श आचरण संहिता कौन? उच्च न्यायालय द्वारा दिए गए आदेश, मान्यता प्राप्त राजनीतिक दलों के बीच स्वैच्छिक समझौते द्वारा सहमति, भारत के संविधान द्वारा निर्धारित आदेश, लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 में भी निर्देशित नियम। तो किसको करते हैं ये लोग? करते हैं किसको? हमारा डी पार्ट बिल्कुल सत्य हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 79 आ जाइए। क्वेश्चन नंबर 79 कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन संघ सूची के अंतर्गत नहीं आता है? टेलीफोन, रक्षा, डाक, डाक या लोक स्वास्थ्य। बताइए लोगों का स्वास्थ्य क्या आता है इसके अंतर्गत नहीं आता है, ठीक है।
चलिए क्वेश्चन नंबर अस्सी बताइए, सकल राष्ट्रीय उत्पाद मूल ह्रास में अगर घटा दिया जाए, मतलब जीडीपी को, सकल ग्रास डोमेस्टिक प्रोडक्ट को अगर मूल ह्रास से घटा दिया जाए तो हमारा क्या निकल के आ जाता है बताइए, तो निवल राष्ट्रीय उत्पाद आ जाता है, ठीक है, निवल राष्ट्रीय उत्पाद निकल के आ जाता है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे इक्यासी, निम्नलिखित में से सुमेलित करिए। पहली पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इक्यावन से कौन सुमेलित नहीं है ये पूछा है, ठीक है। तो इक्यावन से छप्पन बिल्कुल है, छप्पन से इकसठ दूसरी है, तीसरी इकसठ से छाछठ बिल्कुल, चौथी जो पंचवर्षीय छाछठ से इकहत्तर ये गलत है, उन्नीस सौ छाछठ से उन-, उन्नीस सौ उनहत्तर तक क्या था योजना अवकाश था, ठीक है, तीन साल का। उसके बाद उनहत्तर से चौहत्तर हमारी क्या है चौथी है, ये गलत है, ठीक है। चलिए तो यही हमारा क्या जाएगा सही हो जाएगा डी पार्ट। चलिए क्वेश्चन नंबर एटी टू बताइए, कह रहा है कि वित्तीय वर्ष अठारह सौ तेईस दो हज़ार तेईस और दो हज़ार चौबीस के लिए राजकोषीय घाटा बिहार के जीडीपी जीएसडीपी का होने का अनुमान है, बताइए। एटी टू का, एटी टू का टू पॉइंट नाइन एट है, ठीक, कितना है टू पॉइंट नाइन एट है, ये याद रखना पड़ेगा, ठीक है। जीडीपी का, जीडीपी की कुछ चीज़ें आप लोगों को याद रखना पड़ेगा, वो भी बिहार की, ठीक है, खासतौर पे बिहार से जीडीपी पूछी जाएगी, इकोनॉमिक्स पूछी जाएगी। बिहार का आर्थिक सर्वेक्षण दो हज़ार बाईस तेईस के अनुसार दो हज़ार इक्कीस बाईस में बिहार के सकल राजस्व घरेलू उत्पाद जो है जी एस डी पी को स्थिर कीमतों पर वृद्धि दर कितनी रहेगी ये बताइए, तो टेन पॉइंट नाइन एट कितनी रहेगी, टेन पॉइंट नाइन एट रहेगी, ठीक है, टेन पॉइंट नाइन एट रहेगी। चलिए क्वेश्चन नंबर एट्टी फोर बताइए, निम्नलिखित में से किस, किस देश की, किस देश की भारत के साथ सबसे लंबी सीमा साझा करता है, तो हमारा कौन सा है बांग्लादेश है, ठीक है, बांग्लादेश के साथ सबसे लंबी सीमा साझा, बच्चों वाला सवाल था। अगला क्वेश्चन, भारत में सौर ऊर्जा द्वारा संचालित पहला हवाई अड्डा कौन सा है, तो कोचीन है, चेन्नई है, नई दिल्ली है, अहमदाबाद है, तो कौन सा है, एक मिनट, सत्तानवे हम लोग आ गए तब तक, ठीक है, इधर है, इधर भी कर लेते हैं, ठीक, इधर भी है पचासी, ठीक, पचासीवां क्वेश्चन बताइए, कह रहा भारत में कितने प्राकृतिक प्रदेशों में विभाजित किया गया है, भारत को कितने प्राकृतिक प्रदेशों में विभाजित किया गया है बताइए, तो चार प्राकृतिक प्रदेशों में विभाजित किया गया है, ठीक है, कितने, चार प्राकृतिक प्रदेशों में, उत्तर का पर्वतीय क्षेत्र, विशाल मैदान, प्रायद्वीपीय पठार और तट एवं द्वीप, ठीक है, तट एवं द्वीप, ठीक है। भारत के छह उपभौतिक भू आकृति के जो एनसीईआरटी के अनुसार है तो छः हैं, ठीक है। माउंट एवरेस्ट कहाँ है बताइए, माउंट एवरेस्ट जो है वो कहाँ पे है बताइए, माउंट एवरेस्ट जो पड़ता है वो कहाँ पे है, नेपाल में, इसको नेपाल में सागर माथा के नाम से जाना जाता है, विश्व की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट है, ठीक है। चलिए आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस मीटर इसकी क्या लंबाई है, ठीक है। चलिए भारत का, भारत में जनसंख्या के अनुसार तीसरा, तीसरा एवं क्षेत्रफल में बारहवां स्थान किसका है बताइए, तो ये हमारा कौन है, बिहार है, हमारा क्या है, बिहार है, ठीक। चलिए क्वेश्चन नंबर अट्ठासी, समुद्री चक्रवाती तूफान तौकते किस सागर से उत्पन्न हुआ था बताइए, यह हुआ था अरब सागर से, ठीक है। इसका नाम किस कौन रखा था, तो बांग्लादेश ने रखा, तौकाते की बात कर रहा है ना, बिपरजॉय नहीं है, ठीक है, बिपरजॉय की बात नहीं हो रही, ठीक है, बिपरजॉय की बात नहीं हो रही, ठीक। तो अरब सागर से ही ये भी उठा था, ठीक है, अरब सागर से ही उठा था, ठीक, इसको भी याद रखिएगा, गुजरात में सबसे ज़्यादा तबाही मचाया था, ठीक है। तौकाते इसका मतलब क्या होता है? छिपकली। चलिए क्वेश्चन नंबर 89 बता दीजिए, निम्नलिखित में से मिश्रित खेती का प्रमुख विशेषता क्या है? 89 का तो क्या है? मिश्रित खेती में पशुपालन और सस्य उत्पादन एक साथ किया जा सकता है, ठीक। क्वेश्चन नंबर 90 बताइए, आठवां क्या है? आठवां भारत का अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव कहाँ पे हुआ था? इंदौर में, भोपाल में, बंगलुरु में या कहाँ पे आयोजित किया गया था बताइए। तो ये हमारा भोपाल में, ठीक है, ठीक, मध्य प्रदेश के भोपाल में। आ जाइए क्वेश्चन नंबर 91, ये हमारे Static GK है, ठीक है। चलिए, भारत में ऊर्जा का सर्वाधिक स्रोत क्या है? तो हमारा का कोयला है, भूतापीय ऊर्जा, ठीक है, कोयला है, ठीक है। तारे का रंग सूचक है सूर्य से दूरी, सूर्य उसकी ज्योति का, उसकी पृथ्वी से दूरी, उसके ताप का, बताइए तारे का रंग सूचक क्या है? क्वेश्चन नंबर 92 का बहुत इंपॉर्टेंट है, तो उसके ताप का क्या है? उसके ताप का, ठीक है। नेक्स्ट 93, ठीक है, दिन रात जिस कारण होते हैं, भू परिक्रमण के कारण, भू परिभ्रमण के कारण, पृथ्वी के अक्ष के झुकाव के कारण, चंद्रमा के परिक्रमण के कारण, किसके कारण होते हैं? दिन रात किसके कारण होते हैं? तो भू परिक्र भू परिक्रमण के कारण, ठीक है, दिन रात जो भू परिक्रमण के कारण। 94, महाद्वीप में किसमें देशों की संख्या अधिकतम है? किस महाद्वीप में सबसे ज़्यादा दे, मतलब देशों की संख्या किसमें है सबसे ज़्यादा बताइए। तो सबसे ज़्यादा किसमें? हमारी अफ्रीका में चौवन देश हैं, ठीक है, याद रख लीजिएगा, अफ्रीका में चौवन देश हैं। यूरोप में कितने हैं? तो इसमें जो उनचास हैं, ठीक है, यूरोप में कितने हैं? उनचास हैं। दक्षिणी अमेरिका की बात हो रही है तो इसमें कितने हैं? दक्षिण अमेरिका में बारह हैं, ठीक है, बारह देश हैं। और उत्तरी अमेरिका में कितने हैं? तो तेईस देश हैं। और इन एशिया में कितने हैं? तो अड़तालीस हैं, ठीक है, एशिया में कितने हैं? अड़तालीस हैं, ठीक है। तो राइट आंसर क्या आ जाएगा? ए पार्ट आ जाएगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, question number next, question number का रहा है कौन सा क्वेश्चन नंबर आ जाइए नाइन्टी सिक्स, ये हो चुका था ना? नहीं नहीं नहीं, ये नहीं हुआ था, ठीक है। भारत में जो है मानसून का आगमन सबसे पहले कहाँ होता? तो केरल राज्य में होता, ठीक, कहाँ पे होता? केरल में होता, ठीक है। नाइन्टी सिक्स, हरित क्रांति से संबंधित है मोटे अनाज के उत्पादन से, दलहन से, गेहूं से या तिलहन से। जो हरित क्रांति हमारी है वह किससे थी? थी गेहूं से संबंधित थी, ठीक है। इसके जनक कौन है? थे स्वामीनाथन थे, ठीक है, स्वामीनाथन थे, ठीक। आ जाइए इधर चलते हैं आगे, जो नाइन्टी सेवन है, भारत में सौर ऊर्जा संचालित संचालित पहला हवाई अड्डा कौन था? तो कोचीन था या नई दिल्ली था या कौन सा था बताइए? नई दिल्ली या कोचीन या अहमदाबाद? तो कौन सा था? कोचीन है, ठीक है। कोचीन कहाँ पड़ता है? केरल में, ठीक है। अगला, राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी, जिसको मैंने नेरी, अभी मैंने संस्थान पे एनसीईआरटी में एनसीईआरटी बेस्ड जो मैंने कराया था जो है अभी कल की ही वीडियो पड़ी हुई, आप लोग कर लिए, देखिए क्वेश्चन फंसा कि नहीं नागपुर में, ठीक है। सारे संस्थान मैंने शोध संस्थान जितने भी इंडिया के थे 50 से 60 मैंने कराए हैं, सभी कर लीजिए आप लोग, ठीक है। जो कराया जा रहा है वो आपके अनुसार ही कराया जा रहा है, लेकिन आप लोग हल्के मारी सारी सारी चीज़ों को लेते हैं, आप लोग सोचते हैं कि बड़े चैनल ही सही कराते हैं, ठीक है। आप लोगों को विश्वास ही नहीं रहता छोटे चैनलों पर जिसपे कम सब्सक्राइबर रहते हैं, ठीक है। इको मार्क उन भारतीय उत्पादों को दिया जाता है जो छोटे रहते हैं वही तो बड़े बनते हैं धीरे धीरे, तो फिर आप लोगों को क्यों नहीं विश्वास होता है? विश्वास करिए, ऐसे टीचर से पढ़िए जो सारे टीचर जो क्वालिफाइड हों, जो जो क्वालिफाई किए हों एग्जाम को, वो सारी चीज़ें जानते हैं, ठीक है। इको मार्क उन भारतीय उत्पादों को दिया जाता है जो क्या होते हैं, मिलावटी होते हैं, प्रोटीन समृद्ध होते हैं, पर्यावरण के प्रति क्या होते हैं, इको जो होता है वो पर्यावरण के प्रति क्या होते हैं, मैत्रीपूर्ण होते हैं। सौवां बताइए, आजकल सौवां क्वेश्चन है इस जीके का, ठीक है। विश्व पर्यावरण दिवस जिस तारीख को मनाया जाता है वह कौन सा? विश्व पर्यावरण दिवस हम लोग 5 जून को मनाते हैं, ठीक है, क्योंकि इसी दिन 5 जून 1972 को यूएनडीपी की क्या हुई स्थापना हुई। यूएनडीपी का हेडक्वार्टर कहाँ है? केन्या नैरोबी में है, ठीक है, ये भी याद रख लीजिएगा। आगे आ जाइए क्वेश्चन नंबर, अब हम लोगों का यहाँ से मैथ का बताइए, मैथ का यहीं पे करा दूँ या फिर जो है बस GK GS इसमें कराऊँ, बताइए, बस GK GS. चलिए ठीक है, तो GK GS ही रहने देते हैं आज, ठीक है। वीडियो लेकिन अगर अच्छा लगा तो वीडियो को आप लोग क्या करेंगे, शेयर भी करेंगे, ठीक है। वीडियो को क्या करेंगे, शेयर करेंगे, और चैनल को क्या कर लीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। और मैथ की अलग क्लास चलेगी और Reasoning की अलग चलेगी, मैथ्स की अलग और Reasoning की भी अलग, ठीक है। तो आप लोग वीडियो को शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपना सपोर्ट और प्यार दिया करिए, ठीक है। आज के लिए इतना ही, ठीक। तो जय हिंद, जय भारत।